हालो बच्चो देखो बच्चो मैंने पहले इसका P1 का जो IMP डाइग्राम है बच्चो इसके उपर मैंने सवाल बनाया था बच्चो मैं दुबारा बोल रहा हूं आपको नहीं कहां ये डाइग्राम शुर पास होने के लिए help कर सकते बच्चो प्राक्टिकल विड डाइग्रा कम से कम ड्राइग्राम कर लो आप पास हो जाओगे बच्चो जिनको फ्रेल होने का डार है उन बच्चे के लिए बहुत फाइदेबन वीडियोज बच्चो ये मैंने P1 का अप्लोड किया इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक भी दे दूंग आपको तो देखना है बच्चो फीजिक्स टू के जो इंपोर्टन डाइग्राम फॉर एचे सीबोड टूजन 2020 खेलना है ना 2020 खेलना इस साल तो बच्चो यहां पर सबसे पहले इस P2 में बच्चो सबसे बाब ध्यान में रखना है डाइग्राम की उपर बहुत जादा फोकस करना पड़ता है और पीवन में डेरिवेशन की उपर जादा फोकस करना पड़ता है और पीटू में डाइग्राम की उपर जादा फोकस करना पड़ता है तो देखो बच्चो पहले रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन एंड पोला रही जो लाइट है इसकी डाइग्राम अच्छी तरह से करना है ने क्या होता है microscope की अच्छी डाइग्राम करो टेलिस्कोप की अच्छी डाइग्राम करो इसमें डाइग्राम जादा होती बच्छो चाप्टर वाइज यहां पर डिफरेंट टैप अप अप कंडेंसर होता है ना पार्लेल प्लेट केंडेंसर ऐसे टाइब्स लगना यह आप है वंडिक ग्राब जन्रेटर के उपर यह इंपोर्टन डाइग्राम ही उसको उपर दो मार के लिए सवाल आ सकता है बच्चो इसमें आप लोगों को एक बात ध्यान में रखना है कि यह जो डाइग्राम है उसकी भी करना बहुत अच्छी तरह से आना चाहिए ठीक बच्चो नेक्स्ट रे मीटर ब्रीज और केल्विन मेठट की डाइग्राम अच्छी तरह से करकर रखना है मीटर ब्रीज वैसे तो डाइग्राम करने में तो हम गहारे पास विस्टन ब्रीज की भी है पोटेंशियों री अच्छे तरह से नेक्स्ट चप्टर में, नेक्स्ट EMI चप्टर में, उसमें ट्रांस्फार्मर, स्टेपर स्टेप डाउन, सब कुछ करना है, यल्सी ऑक्सुलेशन के अलग-अलग 3-4 डायग्राम से वो अच्छे तरह से आपको करना पड़ेगी, इसकी डायग्राम आपको बच्चो जो नोडबुक है, जो टेक्स्ट बुक से महाराष्टर स्टेप्मोन गवर्मेंट की, उसी में से डायग्राम ट्रा करना है, कोई भी अधर नोड्स इस्तमाल नहीं करना है डायग्राम के लिए, I will repeat बच्चो, यहाँ पे हम लोगों को अधर कोई भी नोट जो भी इस्तमाल करता है, कोई ये करता है, कर लो, बच्चो के लिए बहुत अच्छी है, मैं इसको अपर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन डायग्राम अगर आपको करना है, तो बच्चो आप लोगी की बुक्स से करना है, और दुसरी बच्चो इसको उपर मैक्जिमम टाइम सवाल आने की चांसे पका नहीं है, मैक्जिमम टाइप कोश्चन सानी की सवाल रहते हैं, कि डायबल डायग्राम दो मार के लिए सवाल आते रहते हैं, नेक्ष्ट है बच्चो आपको यहाँ पे हैट्रोजन स्प्रेक्टरम, लमन सेरीज, बालमन सेरीज, पैसन सेरीज, उसकी इनरजी, उसके बाद में उसके यन इस इकोल टू, यह सब कुछ लिखना है, डिविजन एंड जर्मन एक्स्प्रेमेंट, बांडिंग एडिजी पर न्यूक्लियर का जो ग्राफ है बच्चो इस ग्राफ को भी अच्छी तरह से करके रखना है, यह बहुत इंपोर्टन्स है, उसके बाद में रेक्टिफायर, रेक्टिफायर में डो डायग्राम से हाफ इसकी भी डायग्राम अच्छी तरह से आपको निकारना पड़ेगी, उसके बाद में बच्चो यहाँ पे कमिनिकेशन सिस्टीम की ब्लॉंग डायग्राम, जो लाश्ट का चप्टर 20 नमर का है, ट्रांस्मीटर की, रिसीवर की, मॉडुलेटर अच्छी तरह से यहाँ पे बच्चो यह ही इंपोर्टन डायग्राम इसको अच्छे तरह से करना, बच्चो मैं दुबारा बोल रहा हूँ, आप फिक्स इसके अच्छे नमबस ला सकते हो, विदाउट टाइम योश्टेश करते हुए, आपको यह करना है, डायग्राम ड्रा करते बेठो, जिनको लगत मैं फेल हो सकता, असर मुझे समझवे नहीं आती फिजिक्स, मुझे कुछ भी नहीं करने आता, तो बच्चो हर सवाल में आपको डायग्राम ड्रा करना पड़ती है, डायग्राम ड्रा करने से उसका थोड़ा एक्स्प्लेनेशन, थोड़ा सा फेक अला चाहिए बच्चो, तो एक, हर क्वेशन में आगर हम लोग ऐसे, मैंगजिमा बच्चो, B, C, D, तीन शक्षन है, तीनों स्क्षन में मैं इतना बताता हूं, P1, P2 दोनों मिला के, मिनिमम दो, 4, 6, है ना, मतलब नियर अबोटली डायग्राम की उपर बच्चो, यहां पर हमारे पास 78 क्वेशन ह जब उनको फेल होने का डर होता, और जो तो अच्छे मार्स ने रहे तो उनके लिए तो अच्छी डायग्राम ब्रा करना भी एक, इंपोर्टन्स होती ही चीज़, क्यों, क्योंकि उस एक्जामिनेर का सबसे ज्यादा फोकस ता डायग्राम, डायग्राम कितने अच्छी नि तो बच्चों पढ़ाई करते हैं, थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो और बेस्ट लग फॉर एक्जामिनेशन